अधिवल आप लगाया है बेल्किक पुलिस्ता ने विजा के जा परिया तरज किया है। इसके पहले, चार रोज पहले ही किसान की आत्मत्य होई। उन्डगाउं की घटना ही नहीं पूरे प्रदेस में, जिस प्रकार किसान धान खर्डी को लेकर तनाओं में हैं, जिस प्रकार उनके घ्रंगे काटे गए। यह इस पस्ट रूप से किसी का 10-12 एकड़ खेत हो। और बाद में जब वो सुसाइटी जाके उपसा चले कि उसके पास 12 एकड़ नहीं, उसके पास 0.2 एकड़ भी खेत नहीं है, वागी सब काट दिया गया है। किसान जो इतनी महिनत करके पसल दिया है। जिसके उपर करद है 80,000 तो उसको फटाना चाहता है। और लेल सुसाइटी में बेच काट। वहाँ यह इस प्रकार के जबाँ मिलता है तो शॉप रहे जाता है। और यह पूरी प्रदेश की हालत है। पहला उनोंने रेजिश्टेशन में गड़ वड़ किया। आतराद बड़ जगते रहे। लोग लाइन लगा कि भूमना पड़ा। वहाँ उनके रग्वे काटे गया। दूसरा उनके लिए नुक्सान हुआ। बस्तर में तो हाला तो अखराब हो रहे। बस इन्हें राजन गवजी लेके मैंने कहा ये दो मौते जो कुई है। इसके लिए प्रसासन सरकार जबाबदार है। पुपेज मुगें जबाबदार है। बस्तर के मौमने तो और अलग है। वहाँ पे जिनके धान खरिवी के लिए सरकार ने घोसरा किया था। कि हम धान करेजी उनके पत्टे दिये साथन जे वनवासियों को पत्टे दिये पत्टे भैस्ताम लोह होने सुरू की आज उनके पट्ट पट्टे होने के बाद भी धान ना खरीजना उनको लोटा जाना ये पूरे बस्तर में पुरा तनाव को विशा है और यदि जिसान मुझे चाल नहीं पंदरा साल धान खरीदी हमने कोने किया धान खरीदी के पहले शक्ते में इस प्रकार का म महर बनना कोई दिसान आत्मत्या नहीं करता कि खुशी खुशी घर परिवार के लिए उधान लेकि आता है और उसको लगता है कि उसके प्रेंडिंग जितने काम उसको पुरा करेंगे उस साथा समय होता है इस समय यदि सर्कार ने उनको तरावां में डादा जा और मोत के ल लिए बूरा पड़ा तो ये सर्कार की उप्लेटियस होता है